Hello friends, welcome to my YouTube channel Unity Classes. मैं हूं अमरजीत और फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करेंगे डेली current affairs के बारे में। और आज जो है वो है 20 मार्च और 20 मार्च के जो भी इंपॉर्टेंट current affairs होंगे उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक जो है आप बने रहिएगा। और ये जो current affairs है, जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती, यूपी टीजीटी, पीजीटी, यूपी बीएड या फिर इसके अलावा यूपी एसएससी पीईटी का जो एग्जाम होने वाला है और डीएसएसबी टीचिंग के लिए जो एग्जाम होने वाला है, एसएससी बैंक, रेलवे या फिर इसके अलावा जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में current affairs पूछे जाते हैं उसके लिए ये जो सेशन है वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और यदि आपको current affairs का पीडीएफ या फिर कोई बुक का पीडीएफ या फिर जो कोई भी क्यूरी हो, आप जो है ये हमारे व्हाट्सअप नंबर पर जो है आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम पहला current affairs देखेंगे कि वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान जो है, जिसको हम सी एस आई आर बोलते हैं, वो जो है <clears throat> कहाँ वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान सी एस आई आर है। तो इसका आंसर हो जाएगा गोवा। ये जो है गोवा में है। फिर आगे हम देखेंगे यहाँ पर दूसरा जो है कि यूरोपीय संघ अंतर्राष्ट्रीय और सौर गठबंधन में शामिल हुआ। तो यूरोपीय देश जो है, कौन सा यूरोपीय देश जो है वो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में जो है शामिल हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा इटली। इटली जो है ये शामिल हुआ है अभी हाल ही में। लेकिन यदि इसके पहले बात करें तो टोटल जो है वो हैं 121 देश, लेकिन इसमें जो है इटली भी शामिल हो गया है। और ये जो शामिल हुआ है इटली, ये हुआ है 17 मार्च 2021 को। 17 मार्च 2021 को जो है इटली जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में जो है शामिल हुआ है। और इस गठबंधन की बात करें, ये जो संगठन है ये बना था 2015 में और इसको बनाया गया था भारत के द्वारा। भारत जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जो है इसका निर्माण किया था, जो उस समय भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो थे उनके द्वारा जो है ये सौर गठबंधन का जो है निर्माण किया गया था। और ये जो जब 2015 में बना था, इसका जब डिस्कशन हुआ था तो वो डिस्कशन हुआ था लंदन के वेम्बले, लंदन के वेम्बले स्टेडियम में। और यहीं पर जो है अब विचार विमर्श करने के बाद जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जो है इसका निर्मा गठन हुआ। और इसमें टोटल जो है 121 देश हैं। और अभी 17 अप्रैल 17 मार्च को जो है इटली जो है ये इसमें शामिल हुआ है। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे कि दुनिया की आयतन के हिसाब से सबसे बड़े ताज़े पानी की झील कौन सी है। जो दुनिया का जो आयतन है उसके हिसाब से जो है सबसे बड़े ताज़े पानी की झील कौन सी है, तो ये झील का नाम है बैकाल झील। और ये बैकाल झील जो है ये है रसिया में।
और अभी हाल ही में दो तीन दिन पहले जो है इस ताज़े पानी झील में जो है सबसे बड़ा जो है टेलीस्कोप लगाया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा बैकाल झील, जो कि रसिया में है। फिर आगे हम चौथा देखेंगे कि भारत जो है टी टीबी को ख़त्म करने के लिए खुद को प्रतिबंध किया। भारत जो है कब तक टीबी को ख़त्म करेगा, ऐसा भारत जो है निर्णय लिया। तो भारत में जो है टीबी जो है 2025 तक ख़त्म हो जाएगा, ऐसा भारत सरकार ने निर्णय लिया है। अभी हाल ही में बात करें टीबी पार्टनरशिप के अध्यक्ष जो बने हैं, ये हमारे बने हैं भारत के जो स्वास्थ्य मंत्री जो हैं डॉक्टर हर्षवर्धन जी जो हैं ये बने हैं और इनका कार्यकाल जो है वो है तीन वर्षों के लिए। तो यहाँ पर जो है इन्होंने जो है टीबी को ख़त्म करने के लिए प्रतिबद्ध किया है, तो 2023 तक जो है टीबी को ख़त्म किया जाएगा। और फिर आगे है पांचवा कि ऑस्कर के लिए नामांकित होने वाले पहले मुस्लिम अभिनेता कौन बने हैं। तो जो ऑस्कर अवार्ड है, ऑस्कर के लिए जो है नामांकित होने वाले मुस्लिम अभिनेता कौन है, जो कि पहले मुस्लिम अभिनेता हैं, अभी तक कोई मुस्लिम अभिनेता को जो है नामांकित नहीं किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा रिज अहमद। रिज अहमद जो हैं इनको मुस्लिम जो है मुस्लिम अभिनेता हैं और इसको इनको जो है ऑस्कर के लिए नामांकित किया गया है। फिर आगे देखेंगे कि यहाँ पर जो है राष्ट्रपति, किस देश के राष्ट्रपति जो हैं जिनका नाम है जॉन मैगफुली जो है उनका हाल ही में निधन हो गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा तंजानिया। तंजानिया के राष्ट्रपति जो जी जो हैं जॉन मैगफुली जो हैं इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा तंजान तंजानिया। तंजानिया की राजधानी की बात करें तो इसका राजधानी है दोदोमा और भाषा जो है स्वाहिली है और मुद्रा जो है तंजानियाई शिलिंग, इसकी मुद्रा जो है तंजानियाई शिलिंग है। और फिर आगे हम यहाँ पर बात करेंगे सातवां की इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज 2021 सम्मानित किसे किया गया। इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज 2021 का अवार्ड जो है किसको सम्मानित किया, फिर किसको दिया गया। तो इसका आंसर हो जाएगा कौशल्या शंकर। कौशल्या शंकर जी को जो है ये दिया गया। और ये जो कौशल्या शंकर है इन्होंने भारतीय जाति विरोधी जो है कार्यकर्ता के रूप में काम किया और ये जो है तमिलनाडु की रहने वाली हैं। तो इन्होंने जो है जो भी जाति के लिए विवाद होता है या फिर एक दूसरे को नीचा दिखाया जाता है उसके लिए जो है इन्होंने जाति विरोधी कार्यकर्ता के तौर पर कार्य किया और इनके अमेरिका के द्वारा जो है यूएसए के द्वारा इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज 2021 जो है अवार्ड दिया गया। फिर आगे देखेंगे आठवां जो है कि पूर्व प्रधानमंत्री, जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं मौदूद अहमद, इनका जो है निधन हो गया है। तो किस देश के प्रधानमंत्री थे? प्रधानमंत्री थे जो जिनका नाम जो था मौदूद अहमद, उनका हाल ही में निधन हो गया। तो इसका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। बांग्लादेश के जो पूर्व प्रधानमंत्री थे मौदूद अहमद जो थे, इनका हाल ही में निधन हो गया। और ये बात करें बांग्लादेश के बारे में तो बांग्लादेश की जो कैपिटल है ये है ढाका, और वहाँ के पीएम जो वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं शेख हसीना, और राष्ट्रपति जो वर्तमान में हैं अब्दुल हामिद। अब्दुल हामिद जो हैं बांग्लादेश के जो हैं वर्तमान राष्ट्रपति हैं। और यदि बांग्लादेश की बात करें तो ये जो बांग्लादेश है ये पाकिस्तान से जो है आज़ाद होने के बाद बांग्लादेश बना है। और यदि घोषणा की बात करें तो 26 जो मार्च है 1971 में पाकिस्तान, अरे 26 मार्च 1971 में तो बांग्लादेश ने घोषणा किया था कि अब जो है पाकिस्तान से अलग होगा या फिर पाकिस्तान में नहीं रहेगा बांग्लादेश। तो इन्होंने घोषणा किया था बांग्लादेश की 26 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर में। और फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे नौवां कि टी आर ए आई की रिपोर्ट जो है सक्रिय ग्राहकों की संख्या में शीर्ष कौन सा है, कौन है? तो टी आर ए आई जो है इसकी रिपोर्ट के अनुसार जो है सक्रिय ग्राहकों की संख्या जो है सबसे ज़्यादा किस कंपनी में है, जैसे हम दूरसंचार के लिए उपयोग करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा एयरटेल। एयरटेल जो है सक्रिय, एयरटेल के सबसे ज़्यादा जो ग्राहक हैं एक्टिव रहते हैं। तो यदि हम इसकी बात करें, एयरटेल की बात करें, तो एयरटेल जो है एक भारतीय कंपनी है और ये भारत के साथ साथ 18 अफ्रीका देशों में जो है इसका कार्यक्षेत्र फैल, कार्यक्षेत्र जो है वो फैला हुआ है एयरटेल का। और यदि एयरटेल की बात करें हेड जो हैं, मतलब इसके संस्थापक जो हैं, तो इसके संस्थापक हैं सुनील भारती मित्तल। सुनील भारती मित्तल जो हैं ये हैं एयरटेल के संस्थापक और हेड भी हैं। और हेड क्वार्टर की बात करें तो एयरटेल का हेड क्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है। फिर आगे यहाँ पर देखेंगे दसवां कि विश्व बैंक ने बांग्लादेश की मदद के लिए कितना मिलियन अमेरिका डॉलर जो है पैसा दिया। यूएस डॉलर जो है विश्व बैंक बांग्लादेश की मदद करने के लिए कितना यूएस डॉलर दिया, तो इसका आंसर हो जाएगा 200 मिलियन यूएस डॉलर। तो विश्व बैंक जो वर्ल्ड बैंक है वो बांग्लादेश को जो है 200 मिलियन यूएस डॉलर जो है आर्थिक सहायता के रूप में दी। और यदि हम यहीं वर्ल्ड बैंक की बात करते हैं जिसको हम विश्व बैंक बोलेंगे, तो इसकी स्थापना जो हुई थी 1944 ईस्वी में जो है वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी। और यदि हम इसकी हेड क्वार्टर के बात बारे में बात करें तो इसका हेड क्वार्टर जो है वो है वाशिंगटन डीसी, जो कि अमेरिका में है। वाशिंगटन डीसी में जो है वर्ल्ड बैंक की जो है हेड क्वार्टर है। और इनकी सीईओ जो हैं वो हैं अंशुला कांत। अंशुला कांत जो हैं इनकी सीईओ हैं वर्ल्ड बैंक की। वर्ल्ड बैंक की जो सीईओ हैं ये हैं अंशुला कांत। और फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे ग्यारहवां कि वर्ल्ड स्लीप डे जो है ये कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 19 मार्च 2021। 2021 में जो है वर्ल्ड स्लीप डे जो मनाया गया है ये मनाया गया है 19 मार्च। ऐसा नहीं है कि हर साल जो है 19 मार्च को मनाया जाता है, नहीं, ये मार्च के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाता है। वर्ल्ड स्लीप डे जो है मार्च के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाता है। तो अभी आज जो है 20 मार्च है, कल जो था वो था 19 मार्च और जो है शुक्रवार था और मार्च का जो है तीसरा शुक्रवार था। तो हर एक साल के मार्च के जो तीसरे शुक्रवार होते हैं उसको उस दिन जो है वर्ल्ड स्लीप डे मनाया जाता है। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे बारहवां कि इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस मनाया जाता है। तो इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस मनाया जाता है, ये मनाया जाता है 20 मार्च को। तो आज जो है world international day of happiness है, तो आज जो है 20 मार्च है और 20 मार्च को जो है हैप्पीनेस डे है। और यदि हम इसकी बात करें तो सबसे पहले जो कब मनाया गया था तो यूनाइटेड नेशन द्वारा मतलब इसका गठन किया गया था कि जो है एक ऐसा दिन होगा जिस दिन वर्ल्ड हैप्पीनेस डे भी मनाया जाएगा। तो ये जो मनाया गया था सबसे पहले ये मनाया गया था 2013 में। यदि पहले की बात करें तो खुशहाल जो सबसे ज़्यादा देश रहता है वो रहता है फिनलैंड। और इंडिया की बात करें तो इंडिया जो है एक सौ उनतालीसवें नंबर पर है। तो इंडिया में हर एक लोग जो है अपने अनेक कामों के लिए दुखी रहते हैं, अनेक तरह के डिप्रेशन रहते हैं, अनेक तरह के लगाव लगाव रहते हैं और तनाव रहते हैं, जिसके कारण इंडिया की रैंक जो है काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। अब यहाँ पहला स्थान फिनलैंड है और एक सौ उनतालीसवां स्थान जो है वो अपने प्यारे भारत देश का है। तो बहुत ज़्यादा अंतर है, क्योंकि इंडिया में लोग कोई पारिवारिक या फिर कोई मानसिक या फिर कोई धन के लिए हर एक चीज़ के लिए दुखी रहता है। तो इंडिया की जो है काफ़ी ज़्यादा रैंक यहाँ पर जो है ख़राब है। आज जो है 20 मार्च है और 20 मार्च को हैप्पीनेस डे है। तो हम सबसे यही गुजारिश करेंगे कि आप सब लोग भी खुश रहे। दुख किसके पास नहीं होता है, दुख सबके पास होता है और हर एक इंसान दुखों में जो है वो घिरा होता है। तो आज जो है यह है इंटरनेशनल हैप्पीनेस डे। और फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे तेरहवां, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस मार्च उन्नीस मार्च जो है अर्थात बीता हुआ कल 19 मार्च 2021 को सीआरपीएफ जो होता है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जो होता है सीआरपीएफ, ये अपना कौन सा वर्षगांठ मनाया? तो इसका आंसर हो जाएगा बयासीवां। बयासीवां जो है सीआरपीएफ जो है अपना वर्षगांठ मनाया 19 मार्च 2021 को। और यदि हम सीआरपीएफ की गठन के गठन के बारे में बात करें तो इसका गठन हुआ था 23 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। सीआरपीएफ का जो सर, सबसे पहले बना था वो बना था 23 जुलाई 2019 को। और यहाँ पर हम देखेंगे कि जो हेड क्वार्टर है इसका इसका हेड क्वार्टर है सीआरपीएफ का, ये हेड क्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और इनके जो डीजी हैं, डायरेक्टर जनरल जो हैं, वो हैं कुलदीप सिंह। तो इनके जो हेड क्वार्टर हैं, अरे सॉरी, ये डीजी हैं, डीआईजी जो हैं वो हैं कुलदीप सिंह। तो फ्रेंड्स ये जो था आज के लिए बस इतना ही था। और आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और जो कोई भी क्यूरी हो, ऊपर जो है कमेंट, ऊपर जो है मेरा व्हाट्सअप नंबर था, उसके थ्रू आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर कमेंट बॉक्स में भी मेरा व्हाट्सअप नंबर रहेगा, वहाँ से आप कर सकते हैं। आपको किसी भी चीज़ की पीडीएफ चाहिए या फिर जो कोई भी क्यूरी हो, आप हमारे सीधे व्हाट्सअप से कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है डेली current affairs शो होता है। इसके अलावा जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जीके जीएस या फिर जो कोई भी हमें इंपॉर्टेंट लगता है वो हम वीडियो से इसमें जो है डाल देते हैं, तो आप ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर जो है कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं दी जाती है, जो भी दी जाती है वो सही दी जाती है। तो आई आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और यदि कोई गलती हो तो उसमें व्हाट्सअप नंबर मेरा रहेगा, उसके थ्रू आप हमें बता सकते हैं कि ये जो है यहाँ पर गलत है, हम जो है करेक्शन कर देंगे या फिर जो कोई भी हो हम करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best. Thank you for listening, God bless you all, thank you.